नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं हाउ टू लर्ण एस्ट्रलोजी यूट्यूब चैनल दोस्तों कहा जाता है कि जो भी व्यक्ति सूर्य देव को जल चड़ाता है नित्य परति दिन उनकी सेवा करता है उन्हें ना तो कभी शनी दोस से पीड़ा होती है और ना ही कभी मिर्त्यू का भेह रहता है शूरेदेव को सभी देवों का राजा माना जाता है और यह सूरेदेव को चड़ाने वाले जल की परंपरह वेजिकाल सही चलि आ रही है जोति शास्तर की माने पुराणों मैं भी ये बरृनित है कि सूरे देव को नित परती दिन जल चड़ाने से रोग दोस आदी का अंत होता है और जातक की सभी मुझाई दोस्तों सास्त्रों में बताये गए उपायों का यदि आप पूरे विदी विदान से पालन करते हैं तो आपका स्वास्त भी ठीक रहेगा वे साती सात आपके भाग माता सुनें पूरी वीडियो देखे आपको पूर्ण जानकाली हो सके वैसे तो धन-प्रापति के लिए माता लक्षमी को याद किया जाता है माता लक्षमी की पूजा विदी विदान से अब पूरे सज्चे मन से सरदा भाव से की जाती है लेकिन माता लक्ष्मी के साथ साथ नारायन यानि श्रीहरी विश्णूजी की भी पूजा करनी चाहिए ताकि आपको हर प्रकार का सोभागय वे शुक सम्रदी वे शांती प्राप्त हो सके साथी धन कमाने की सभी मनुकामनाएं आपकी पूर्ण हो सके मनुवांचीति छाएं पूरी हो जाती है सूरदेव को जल चढ़ाने वाले लोटे से जल जमीन पर गिरता है वज्जर के समान मजबूत हो जाता है और मनुष्य के सामने एक वज्जर बन करके उसकी सभी समस्याओं से उसे बच लिखें दू. दूसरे है पनल फी मता व्यषन देवी इन में से दोस्तो सूरदेव और सॉर्यध सके साक्षार्ट अभाट होने वाले दिवी दिवताओं में सब से उपर का स्थान दिया गया है, इसलिए सूर्य देव को सभी देवों का राजा कहा जाता है। दोस्तों आप वी मानसम्वान की प्राप्ति करनी है, तो आपके कुंडली में सूर्य देव को सुब ग्रह में सामिल होना चाहिए। जिन मनुश्यों की कुंडली में सूर्य सुविश्थिति में होता है उन्हें बड़ी सफलताई हाशिल हो जाती है लेकिन अगर सूर्य असुविश्थिति में हो तो मनुश्य को कड़ी से कड़ी मेहनत करने के बाद कठोर परिश्रम करने के बाद भी सफलताई नहीं मिल पाती जोतिष शास्त्र में साफ साफ लिखा है कि जो भी व्यक्ति सूरेदेव की पूजा करता है उसे अपने घर में और समाज में मान सम्मान मिलता है मनुवांचीति छाएं जल्दी पूरी हो जाती है और व्यक्ति छाएं कितना भी निर्दन हो उसे अपनी दर्द्रता से मुक्ति मिल जाती है दोस्तो आज की इस वीडियो को बनाने के पीछे भी यही कारण है आज की वीडियो में हम आपको जोति सास्तर के अनुसार पुराने एक धर्म गरंतों और पुराणों में सुर्देव को जल्द चड़ाने का जो सही समय है वो बताने जा रहे हैं अगर आप सुर्देव को सही जमय पर जल देते हैं तो आपकी समस्याओं का अंत हो जाएगा सुर्देव को जल चड़ाने से यस, मान सम्मान, सौभाग्य, धन, उत्तम मित्र, उत्तम संतान, उत्तम पारिवारिक शुक यह सभी सहिस्ता से मिल जाता है अगर सुर्देव को जल चड़ाने की बात की जाए तो सुर्देव को जल चड़ाने का पहला नियम कहता है कि आपको सुबह 8 बजे से पहले पहले ही सुर्देव को अर्ग दे देना चाहिए ये कारे करने से पहले आपको अपने नित्य कर्मों से निर्वित हो जाना चाहिए और सुझता का विशेश ध्याना करना चाहिए अच्छी तरह से नहादो करके पवित्र हों उसके बाद ही आप सूर्य देव को जल चड़ाए ये करिया सुर्य आठ मजे से पहले ही पूर्व हो जानी चाहिए सूर्य उदे होने के तुरंत बार पूर्व दिशा की और मुक करके और सूर्य अस्त होने से तुरंत पहले पस्चिन दिशा की और मुक करके जल चड़ाने से आपको यश्की प्राप्ती होती है सूर्य को अर्ग देने वाला लोटा यदि तांबे का है तो ही आपको हर प्रकार का फल मिलता है पीतल लोहे या श्टील के लोटे से जल चड़ायोए जल से आपको इन सभी में से कुछ भी प्राप्त नहीं होता है यदि आप सूर्य देव को किवल जल चड़ाते हैं तो इसका सूर्य देव को जल चड़ाये सूर्य देव को नित्य पड़ती दिन जल चड़ाते हैं और आपको उसका पूण फल नहीं मिलता है तो उसकी पूण फल की प्राप्ति के लिए जिस स्थान पर खड़े होकर आपने सूर्य देव को जल चड़ाया है उस स्थान की वहीं पर पात्र को जमीन पर रख ले और उसी में जल अर्पित करें क्योंकि दोस्तों ऐसा माना जाता है कि सूर्य को जल चड़ाने वाला जल जब जमीन पर गिरता है तो उसके कुछ छीटे आपके पैर पर गिरते हैं जो की बेहत अशुम माना जाता है यह ना हो इसलिए आप एक पात पेड नीचे या तुलसी माता के नीचे उस जल को अर्पित कर सकते हैं ज़धि आप सूर्यदेव को जल चड़ाने के बाद उनसे फल की काम न जलम पर डिला ज़खने हैं चाहे बजरंग बली